हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज हमारा यहाँ पे जो टॉपिक है वो नंबर सीरीज पार्ट फाइव है और इसमें हम आपसे डिस्कस करेंगे wrong number series, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट नंबर सीरीज है, उस पर हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि नंबर सीरीज कितने टाइप की होती है और कैसे इसे ब्रेक करते हैं। कुछ नंबर सीरीज की मैंने प्रैक्टिस आपको कराई थी, ठीक है। तो आगे चलते हैं, फटाफट देख लेते हैं नंबर सीरीज। और नंबर सीरीज को मालूम है कि आपको कैसे करना है। दो पार्ट होता है, wrong number series होता है और एक होता है नेक्स्ट नंबर सीरीज। जैसे कि आपको ये सीक्वेंस आपको दिखाई दे रहा होगा कि दो प्रकार की सीरीज एग्जाम में पूछी जाती है, चाहे वो नेक्स्ट नंबर सीरीज हो चाहे वो wrong number series हो, ठीक है। तो कितने टाइप की होती है आपको पता है। अरिथमेटिक सीरीज है, किसी नंबर का एडिशन हो रहा है, साथ में एक तरीके से सब्ट्रैक्शन हो रहा होगा, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में या डिक्रीजिंग में है और डिफरेंस कम है तो अरिथमेटिक सीरीज। ज्योमेट्रिक सीरीज को यहाँ पे क्या करते हैं, अगर वो तेजी से बढ़ रही है तो मल्टीप्लाई होता है, या किसी का तेजी से अगर घट रहा है तो एक तरीके से मल्टीप्लाई के अलावा क्या होता है, डिवाइड होता है। ऐसे ही यहाँ पे क्यूब और स्क्वायर के शेप में होगा, ठीक है। ये सीक्वेंस चलेगा और मिक्स सीरीज में दोनों सीरीज को मिक्स कर देते हैं, चाहे वो अरिथमेटिक हो और साथ में ज्योमेट्रिक सीरीज हो। तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग एक होता है फ्लक्चुएट जब हो रही है सीरीज तो अल्टरनेट सीरीज होती है। जैसे ही आपको यहाँ पे पता है five eight eleven fourteen increasing order में, तो आपस में देख सकते हो किसी नंबर का एडिशन चल रहा है तो अरिथमेटिक सीरीज होगी। और ज्योमेट्रिक सीरीज में देखें जस्ट डबल चल रहा है, देखिए दो का चार, चार का आठ, तो मल्टीप्लाई हो रहा है। तो पहचानने का नियम अगर देखा जाए तो एक तरीके से ज्योमेट्रिक सीरीज होती है, किसी नंबर का मल्टीप्लाई। स्क्वायर के अकॉर्डिंग होती है तो देख सकते हैं स्क्वायर भी होता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो इवन नंबर हो, ऑड नंबर हो, प्राइम नंबर हो, कंपोजिट नंबर हो, तो स्क्वायर किसी भी सीक्वेंस में चल सकता है। या तो आपका अल्टरनेट के फॉर्म में चलेगा या ऑड इवन के फॉर्म में। ऐसे ही ये क्यूब चल रहा है तो क्यूब के अकॉर्डिंग भी आपको मिनिमम कम से कम 25 तक का क्यूब आना चाहिए और स्क्वायर आपको 30 35 तक का आना चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं कुछ सीरीज की बात करते हैं। सीरीज में अल्टर सीरीज भी आपको समझ में आ गई होगी, फ्लक्चुएट हो रही है यानी कम ज़्यादा अगर वैल्यू आती है तो हिट करेंगे हम लोग alternate series. Wrong number series की प्रैक्टिस चल रही थी तो wrong number series में उसी सीक्वेंस को हम आगे बढ़ाते हैं, तो देखते हैं नेक्स्ट जो है वो कौन इसको सॉल्व करता है, ठीक है। तो इसको आप फटाफट इसको ट्राई करिए, टाइमर यहाँ पे लगा हुआ है और मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज है। अब इसको अगर देखें तो आपको पता होगा कि ये seven four six nine twenty fifty two point five अगर ये पॉइंट में आ गया और ये इंक्रीजिंग से कम हुआ फिर ये ज़्यादा हो गया या जस्ट हाफ से कुछ ज़्यादा या कम होती है, तो मैंने आपको बताया था कि पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई होता है और साथ साथ पॉइंट फाइव क्या होता है, ऐड चलता है। तो देख लेते हैं फटाफट, देखा जाए कि क्या ये चल रहा है। तो पॉइंट फाइव का अगर हम मल्टीप्लाई करें तो थ्री पॉइंट फाइव होगा और थ्री पॉइंट फाइव में अगर पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो फोर आ जाएगा, ठीक है। तो सीक्वेंस देखिए मिल गया। अब आगे पूरा चेक कर लेते हैं। पॉइंट फाइव प्लस है आपका पॉइंट फाइव, तो ये फोर हो गया। अब फोर का मल्टीप्लाई ये वन से होगा, प्लस वन होगा तो आना चाहिए यहाँ पे फाइव। रॉन्ग आपको मिल गया, फाइव होगा। आगे चेक कर लेते हैं कि 1.5 प्लस 1.5 अगर हम ऐड करें क्या नाइन आ रहा है, तो ये 7.5 हुआ, वन एड 1.5 ऐड किया तो नाइन भी आ गया। तो देखिए सीक्वेंस पूरा मिल गया। आगे अगर देखें तो ये होगा टू प्लस टू ऐड हो रहा है तो ये ट्वेंटी हो गया। तो इसी तरह सीक्वेंस में आगे बढ़ते जाएंगे तो सभी वैल्यू एक दूसरे से चल रही है और रॉन्ग नंबर क्या हो गया, सिक्स होगा। प्लेस पर क्या होना चाहिए, तो इसके प्लेस पे होना चाहिए फाइव। ठीक है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग ए है इसका राइट आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट सीरीज को भी ब्रेक करते हैं, एक और सीरीज, और इसको भी देखा जाए क्या चल रहा है। अब देखिए फोर से टू आ गया तो एक तरीके से जस्ट हाफ आया, जस्ट हाफ का मतलब पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हुआ। फिर थ्री पॉइंट फाइव आया तो इसका मतलब है थ्री पॉइंट फाइव कैसे आया, तो इसको भी हम चेक करते हैं कि कैसे आया। तो मल्टीप्लाई यहाँ पॉइंट फाइव और वन होना चाहिए या वन पॉइंट फाइव होना चाहिए। तो पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं क्या ये सीक्वेंस चल रहा है, क्योंकि ये पॉइंट में ही आ रहा है सब वैल्यू। तो सबसे पहले हम फोर से टू में चेक कर रहे हैं, फिर इसके बाद आगे। तो फोर से पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई होगा तभी टू आया होगा, और टू का मल्टीप्लाई अगर हम वन करते हैं, वन पॉइंट फाइव ही करते हैं, तो ये थ्री आएगा। पॉइंट फाइव क्या करें कि वन वन इसमें ऐड हो रहा है, और थ्री का मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव से करें तो क्या आ रहा है, सेवन पॉइंट फाइव भी आ रहा है। देखिए ये सही हो गया और ये रॉन्ग बता रहा है। अब देखिए सेवन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई किससे होगा, थ्री पॉइंट फाइव से होगा क्या, तो थ्री पॉइंट फाइव से बात करें तो सात थ्री इक्कीस हो गया और पैंतीस पच्चीस हो गया, तो ये भी सही हो गया। तो आप देखेंगे वैल्यू क्या आ रही है, twenty six point two five यहाँ पे करेक्ट आ रहा है। तो यही पैटर्न चल गया, point five, one point five, two point five, three point five, ऐसे फोर पॉइंट फाइव। तो आंसर आपका क्या होगा, जो रॉन्ग नंबर अगर देखा जाए वो थ्री पॉइंट फाइव है, इसके प्लेस पर क्या होना चाहिए, जो करेक्ट होना चाहिए वो है थ्री। ठीक है, तो रॉन्ग नंबर आपको पता चल गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो सीरीज है देखते हैं कौन सॉल्व करता है। ठीक है, तो फटाफट देखा जाए एक और सीरीज जो कि यहाँ पे ब्रेक होगी और इसमें देख लिया जाए कि क्या है। फोर से सिक्स हुआ और सिक्स से ये ट्वेल्व हुआ। ठीक है, तो ये अगर सीरीज की हम बात करें तो ये सिक्स से क्या हुआ, डबल हुआ, तो इसका मतलब क्या हुआ, टू टाइम नहीं हो गया। अभी देखा जाए तो कोई ज़रूरी नहीं है कि यही हो रहा होगा। अब थोड़ा हम आगे आते हैं, आगे मतलब इससे पहले की वैल्यू अगर हम इससे चेक करें तो फोर से जब सिक्स हुआ होगा तो इसको पहले हटाया जाए, तो ये 1.5 का मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है, 1.5 6 हो जाएगा, सही है, 15 फोर द सिक्सटी होता, पॉइंट लगा तो 6 2 हुआ, तो आगे 2.5 होगा कि क्या होगा। तो आप देख सकते हैं सीधे सीधे 30 आ रहा है, ये आ गया 2.5, पचास तीस आ गया, ठीक है, ये भी सही है। तो मल्टीप्लाई जो हो रहा है वो आपका 1.5 तो 6 आएगा, फिर ये 6 का 2 से मल्टीप्लाई हुआ यानी 0.5 इसमें ऐड हो रहा है, ठीक है। और आप देखेंगे ये 0.5 जब ऐड करेंगे तो आपका ये 2 आ जाएगा एक तरीके से 12। अब 12 का मल्टीप्लाई 2.5 से कर रहे हैं तो 30 आ रहा है, ठीक है। 10 टाइम करेंगे तो 25 और 2 का है तो 5 इसमें ऐड हो गया। अब आगे क्या होगा, इस 30 का मल्टीप्लाई होना चाहिए 0.5 ऐड करेंगे तो 3 होना चाहिए, जो कि होना चाहिए 90। ये 90 होगा, 75 हो गया रॉन्ग। अब इस 90 का मल्टीप्लाई 3.5 से करेंगे और देखते हैं क्या आता है। तो आप देखिए कितना आ रहा है, 9 का 0 हो जाएगा और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव का 5 होगा, 4 आया, 27 और सात चार ग्यारह हुआ, वेरी गुड पॉइंट लगा है, ये करेक्ट हो गया। तो 75 होगा इसका राइट आंसर। आई होप आपको ये समझ में आ गया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ये होगा आपका 90, और रॉन्ग क्या हो गया 75। 75 के प्लेस पर क्या होना चाहिए, 90 होना चाहिए, करेक्ट। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट। देखा जाए एक और सीरीज, और इस सीरीज को अगर ब्रेक किया जाए तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज है। इसको भी आप लोग यहाँ पे देखें कैसे यहाँ पे सॉल्व किया जा रहा है। अब देखिए 17 से आया 9 आ गया। अब देखा जाए 17 से अगर 9 आ रहा है तो इसका मतलब क्या होगा कि वो जस्ट हाफ से कुछ वैल्यू ज्यादा हो रही है, तो मिक्स सीरीज है। और मिक्स सीरीज की बात करें तो आपको पता होगा कि मिक्स सीरीज क्या होती है, मल्टीप्लाई 0.5 और साथ में 0.5 ऐड होता है। तो देखा जाए पहले 17 का मल्टीप्लाई 0.5 से करें, आधा किसका होता है 8.5, और साथ में 0.5 ऐड भी करना है तो 9 आ गया। अब इस 9 का मल्टीप्लाई 1 हुआ, प्लस 1 ऐड किया तो 10 आ गया, ये भी सही है। और 10 का मल्टीप्लाई 1.5 से होगा और साथ में 1.5 ऐड होगा, ये आ गया 15 और 1.5 ऐड किया तो 16.5 आ गया, ये भी सही आ रहा है, ठीक है। अब 16.5 का मल्टीप्लाई 2 से करेंगे और साथ में हम 2 ऐड करेंगे, देखते हैं क्या आता है। तो सो दो पच्चीस दस हो गया, यानी एक हुआ, बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस, यानी ये पक्का 35 आना चाहिए।
जो कि है रॉन्ग। ऐसे ही यहाँ पे देखा जाए 3.5 यानी 2.5 का मल्टीप्लाई होगा और 2.5 ऐड होना चाहिए, तो ये रॉन्ग आपका क्या हो जाएगा, 34 होगा। और आप देखेंगे 32 और ये इसका आपका हो गया वन तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, थर्टी फाइव आना चाहिए और 34 क्या है, रॉन्ग है। तो सीरीज अगर देखा जाए 34 यहाँ पे देखा जाए तो करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आई होप आपको इस सीरीज समझ में आ गई होगी और इस सीरीज को भी देखा जाए क्या चल रहा है इस सीरीज में, और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए अभी हम आपको 20 सेकेंड देते हैं, फटाफट इसका भी आंसर आप लोग बताएँ। देखिए ये सीरीज तेजी से इंक्रीज हो रही है, जैसे 2 से आया 6, फिर 25 आ गया, फिर 97, फिर 285, फिर 568 और 567 आ गया। अब देखा जाए तो रॉन्ग नंबर में ज़्यादातर आप लोग का जो आंसर आता है वो 568 या 567 के आसपास आता है कि इन दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है, क्योंकि देखने में लगता है ये कि इतना करीब कैसे आ गया, तो रॉन्ग इसी में ही होगा, लेकिन यहाँ पे गैपिंग है तो देख लिया जाए क्या चल रहा है। तो अगर इस टाइप की आता है तो सबसे पहले कहीं भी हिट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करें तो 5 टाइम है जस्ट और इसका 5 माइनस हो रहा है। इधर देखा जाए तो ये 6 से मल्टीप्लाई 6 माइनस हो रहा है। तो देखिए एक सीरीज पता चल गई कि मल्टीप्लाई 6 माइनस 6 करेंगे तो 6 आएगा, 6 इंटू फाइव माइनस फाइव करेंगे तो 25 होगा और 25 माइनस फोर होना चाहिए, मल्टीप्लाई 4 होना चाहिए, साथ में माइनस फोर होना चाहिए, तो 96 होगा। रॉन्ग नंबर आपको देखिए मिल गया कि 97 आ रहा है और होना क्या चाहिए 96। अब 96 का मल्टीप्लाई क्या हुआ होगा, 3 से हुआ, माइनस तीन हुआ होगा। 288 में से 3 माइनस करेंगे तो 285, ये करेक्ट हो गया। अब ऐसे ही अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसका मल्टीप्लाई 2 होगा, माइनस टू होगा, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सही है, मल्टीप्लाई 1 माइनस वन हुआ है तो ये भी आ गया। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई हो रहा है, सेम नंबर का सब्ट्रैक्शन हो रहा है, 6 5 4 3 2 1 ऐसे मल्टीप्लाई और साथ में उसी नंबर का ये सब्ट्रैक्ट चल रहा है, तो 97 जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, करेक्ट। चलिए वेरी गुड। चलिए आगे देखते हैं, एक और सीरीज देखते हैं फटाफट देखा जाए, और ये सीरीज भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके लिए भी देखिए टाइमर यहाँ पे लगा हुआ है, अब आप लोग देखें। अब ये सीरीज 112 से 11 आ गया 111, फिर 19, देखिए कम हुआ फिर ज़्यादा हो गया, फिर कम हुआ फिर ज़्यादा हो गया। तो एक तरीके से ये अल्टरनेट हो सकती है या आपस में डिफरेंस चल सकता है। डिफरेंस की वैल्यू इतनी ज़्यादा हो सकती है, जब माइनस में आने का मतलब है कि क्यूब भी हो सकता है, क्योंकि क्यूब में ही वैल्यू बड़ी हो जाती है डिजिट और बाद में वैल्यू घट जाती है। तो इस केस में अगर हम देखें तो सबसे पहले हम लोग हिट क्या करते हैं, अल्टरनेट ना करके पहले आपस में डिफरेंस लेते हैं। ये आपका 1 है, ठीक है, और ये आपका एट है। इसमें डिफरेंस देखा जाए तो और नौ में से दो गए तो ये सात हो गया, सेवन और नौ दो ग्यारह। अब देखो ये समझ में आ गया, जब जैसे ही डिफरेंस लेंगे तो आपको दिमाग में आ गया वन एट ट्वेंटी सेवन, ये वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब है, जो डिफरेंस चल रहा है। तो आपस में अगर देखा जाए तो ये वन का क्यूब, टू का क्यूब और ये आपका थ्री का क्यूब, ऐसे ही आगे जो होगा वो फोर का क्यूब होना चाहिए जो कि है चौंसठ, ठीक है। तो चार दो छः यानी ये रॉन्ग पे आया और इसकी वैल्यू वन फाइव सिक्स होना चाहिए। और वन फाइव सिक्स को अगर हम यहाँ पे देखें तो कम ज़्यादा भी तो हो रहा है, डिफरेंस तो सही है। ये वैल्यू माइनस हुई, प्लस हुई, माइनस हुई, प्लस हुई, अब माइनस होना चाहिए जो कि फाइव का क्यूब है। तो 156 में से अगर हम 125 माइनस करते हैं क्या ये आता है, सिक्स में से फाइव गया वन और ये थर्टी वन, तो सही हो गया। तो एक तरीके से क्यूब का एक बार प्लस हो रहा है, एक बार माइनस हो रहा है, ये डिफरेंस चल रहा है। तो माइनस में वन का क्यूब और ये प्लस में ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस होगा, फाइव का क्यूब। फिलहाल आंसर क्या होगा, 155 आपका रॉन्ग है। करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, 156 होना चाहिए इसके प्लेस पर, ठीक है। तो डिफरेंस चल रहा है, बहुत ही अच्छी सीरीज है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज, इसको आप लोग नोट जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं एक और सीरीज, इसको भी देखा जाए क्या होगा। अब इस सीरीज की बात करें तो आप यहां पर देखें टू से थर्टीन हुआ, थर्टीन से सिक्सटी सेवन और ये आपका टू सेवेंटी टू। और देखिए टू से स्टार्ट हुआ और वन सिक्स थ्री नाइन हो गया। और तेजी से यानी बहुत तेजी से अगर बढ़ जाती है कोई सीरीज तो वो मिक्स सीरीज होती है। मिक्स सीरीज मतलब किसी नंबर का मल्टीप्लाई हो रहा है, साथ में एडिशन या सब्ट्रैक्शन हो रहा होगा। तो चलते हैं इसको पहले हिट करते हैं, क्या है यहाँ पे ये सीरीज। तो ये सीरीज आप कहीं से भी ब्रेक कर सकते हैं। ये मल्टीप्लाई करना है तो ये पाँच से हुआ और प्लस टू हो गया, ठीक है। आगे क्या हुआ होगा, टू सिक्स ट्वेल्व होगा, प्लस वन होगा। तो देखिए सीरीज एक पता चली कि मल्टीप्लाई सिक्स हो रहा है, प्लस वन हो रहा है, तो thirteen, thirteen into five plus two होगा, तो देखिए सिक्सटी सेवन आ गया। अब सिक्सटी सेवन का मल्टीप्लाई जो हुआ होगा वो छः पाँच चार से होगा और तीन ऐड होगा, ठीक है। तो आप देखेंगे चार सत्ते अट्ठाईस होता है, यानी टू बचा चौबीस पच्चीस छब्बीस और आठ तीन ग्यारह हुआ, इसका मतलब टू सेवेंटी वन आया। तो होना चाहिए टू सेवेंटी वन, आ क्या रहा है टू सेवेंटी टू, तो ये रॉन्ग हो गया। अब टू सेवेंटी टू का मल्टीप्लाई यानी वन का मल्टीप्लाई होगा आपका छः पाँच चार और तीन का, और ये चार ऐड हो गया।
तीन एकम तीन और चार सात, सही हो गया, ठीक है। तो ये सीरीज जो चल रही है डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई चल रहा है सिक्स फाइव फोर थ्री और वन टू थ्री फोर, ऐसे ही एडिशन चल रहा है, ठीक है। तो रॉन्ग वाला आंसर क्या होगा, टू सेवेंटी टू होगा, करेक्ट इसके प्लेस पर क्या होगा, टू सेवेंटी वन होगा। तो आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट सीरीज चलते हैं, फटाफट देखा जाए, इसका आंसर आपको समझ में आ गया कि वन टू एट नाइन। चलिए इसको भी देखते हैं। अब ये सीरीज यहाँ पे आपको पता जब चल गई है तो इसको हम आपको टाइमर नहीं देंगे, डायरेक्ट आपको बता देते हैं कि ये चल क्या रहा है। अब इधर देखिए ये वैल्यू क्या हो रही है, यहां से ब्रेक करिए, फाइव से मल्टीप्लाई माइनस फाइव, ठीक है, इसमें मल्टीप्लाई क्या होगा सिक्स माइनस सिक्स, तो ये हो गया three into six minus six, तो आएगा ट्वेल्व, और ट्वेल्व इंटू फाइव करेंगे माइनस फाइव करेंगे तो आ गया आपका फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव माइनस आपका ये फोर होगा, माइनस फोर कर लेंगे। दो सौ बीस में से चार गया तो दो सौ सोलह भी सही है, तो देखिए ये भी सही है। आगे देखते हैं टू वन सिक्स इंटू थ्री, ठीक है, सिक्स फोर्टी एट हुआ, माइनस किया तो सिक्स फोर्टी फाइव भी आ गया, वेरी गुड। अब सिक्स फोर्टी फाइव का मल्टीप्लाई टू से करेंगे, माइनस टू करेंगे तो छः सौ नब्बे और बारह सौ नब्बे, बारह सौ नब्बे दो गया बारह सौ अट्ठासी, तो ये भी आपका क्या हो गया, सही हो गया। अब आगे क्या हुआ होगा, वन माइनस वन होगा, तो वन टू एट सेवन होना चाहिए, तो रॉन्ग नंबर आपका क्या है, वन टू एट नाइन है, ठीक है। तो करेक्ट वाला आंसर क्या होगा, वन टू एट सेवन होना चाहिए, और रॉन्ग नंबर क्या होगा, वन टू एट नाइन, ठीक है। चलिए एक और देख लेते हैं फटाफट, देखा जाए इस सीरीज को भी आप ट्राई करिए, इसके लिए भी टाइमर लगा हुआ है और इसको भी ट्राई करें। Eleven six seven twelve twenty eight sixty seven point five. अब सीरीज में आप लोग सबसे पहले आप लोग number series देखते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं सीरीज जरूरी नहीं कि आप स्टार्टिंग यहीं से ब्रेक करें, उसको कहीं से भी ब्रेक कर सकते हैं, चाहे आप लास्ट से करें, चाहे मिड से करें, चाहे स्टार्टिंग से करें, वो हिट नंबर पे डिपेंड करता है कि वो नंबर आपके दिमाग में कहाँ से आ रहा है, कहाँ से वो हिट कर रहा है। तो स्ट्राइक करने की बात होती है तभी number series ब्रेक हो पाती है। और सिंपल सी बात, अगर कोई सीरीज ब्रेक नहीं हो पा रही है तो सिंपल से आपसे यही कहेंगे कि आप उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि निगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है। तो अब अब यहाँ पे देखा जाए कि इस सीरीज को कैसे सॉल्व किया जाए। अब देखेंगे कि ये इलेवन सिक्स सिक्स आया तो आपको पता है जस्ट हाफ से कुछ ज्यादा है, तो पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई पॉइंट फाइव ऐड करिए पहले, देखें हो सकता है यही चल रहा हो। इसका हाफ क्या होता है, five point five, point five add किया तो ये सिक्स हो गया। अब six into one plus one करेंगे तो आप देखिए सिक्स वन या सिक्स प्लस वन सेवन, अभी तक ये सही चल रहा है। अब सेवन का मल्टीप्लाई किससे होगा, वन पॉइंट फाइव प्लस वन पॉइंट फाइव, देखें सही आ रहा है, टेन पॉइंट फाइव हुआ और वन पॉइंट फाइव ऐड करेंगे तो ट्वेल्व होगा, ये भी आपका सही है। अब ट्वेल्व का मल्टीप्लाई टू से होगा, प्लस टू ऐड होना चाहिए, तो 26 होना चाहिए, है क्या ये 28, तो ये भी सही है, 26 होगा इसके प्लेस पे। बाकी चेक करने की जरूरत नहीं क्योंकि इतनी सीरीज आपको पता चली गई है। तो आगे 2.5 का मल्टीप्लाई होगा, 2.5 ऐड हुआ होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं फटाफट। देखा जाए एक और सीरीज और इस सीरीज को देखा जाए, ब्रेक करते हैं इस सीरीज को। अब देखिए 7 से 15, 44, 150, 622 और 3120 हो गया। अब ये भी सीरीज बड़ी तेजी से बढ़ रही है, इसका मतलब क्या हो गया, मिक्स सीरीज हो गई। तो मिक्स सीरीज के अकॉर्डिंग इसको कैसे ब्रेक करना है, तो यहाँ पे आप लोग इतने में ही ट्राई करिए। देखिए अगर हम इसको ऐड करें 22 7, अगर हम 7 ऐड करते हैं तो 7 ऐड करें तो 22 हुआ और इंटू 2 कर दिया तो 44 आ गया। आगे क्या हुआ होगा, पक्का है कि 8 हुआ होगा, तो 7 और 8 मिलके 15 हुआ, इंटू 1 हुआ। देखिए एक सीरीज पता चल गई कि पहले प्लस 8 हो रहा है, पहले ऐड करेंगे और साथ में क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई 1 से कर देंगे, तो आपका आ गया 15। 15 में क्या ऐड होना है, 7 इंटू 2 यानी 44, ठीक है। डिक्रीजिंग ऑर्डर में एडिशन चल रहा है 8 7 6, ऐसे ही चलेगा 44 प्लस 6, तो ये आ गया आपका 50 और ये आपका 3 टाइम करेंगे तो 150, ये भी सही है। अब 150 में ऐड होना चाहिए 5 इंटू 1 2 3 4, ठीक है। तो 155 हुआ, 4 से मल्टीप्लाई तो 620 होना चाहिए, है क्या 622, रॉन्ग है आपका, और करेक्ट क्या होना चाहिए, 620 होना चाहिए। तो आई होप आपको समझ में आ गया कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में एडिशन चल रहा है और मल्टीप्लाई चल रहा है 1 2 3 4 5, ठीक है। तो आई होप आपने इसको अच्छे से समझ लिया। एक और देखते हैं फटाफट, देखा जाए इसका आंसर क्या होगा, सी होगा। अब देखिए दूसरा सीरीज है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस सीरीज को देखा जाए कि इस सीरीज को कैसे सॉल्व किया जा रहा है। अब देखिए 3 से 20 हुआ और फिर 75, बड़ी तेजी से इंक्रीज हो रहा है। जब तेजी से इंक्रीज होता है तो मैंने आपसे कहा था कि मिक्स सीरीज होती है, ठीक है। किसी नंबर का एडिशन चल रहा है, साथ में मल्टीप्लाई चल रहा है, ठीक है, या सब्ट्रैक्शन चल रहा होगा, मल्टीप्लाई हो रहा होगा। तो आप देखिए यहाँ पर क्या चल रहा है, इसी टाइप की सीरीज को ब्रेक करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे हम पहले ऐड करते हैं 7, क्योंकि मिक्स सीरीज है, हमको 20 लाना है, तो 7 ऐड किया और साथ में डबल कर दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, 3 प्लस 7 हुआ 10 इंटू 2 किया तो 20 आपको मिल गया। अब आगे क्या करना है, 20 प्लस 6 होगा जो कि 26 हुआ और 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 78 होना चाहिए, ठीक है। अब आगे चेक करते हैं, 78 प्लस में क्या होगा, 5 होगा इंटू 4 होगा, आठ चार बारह तेरह यानी 83 हो गया, और मल्टीप्लाई 4 तो आपका ये 2 हुआ, 32 और एक 33 हो गया, 332 आ गया। तो रॉन्ग जो होगा वो 78 करेक्ट होगा और 75 क्या होगा, रॉन्ग होगा, यानी रॉन्ग होगा 75 78। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में एडिशन चल रहा है 6 7 6 5 4 ऐसे, और 2 3 4 का मल्टीप्लाई चल रहा है, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो इस सीरीज की बात करें तो रॉन्ग आंसर आपका सी वाला होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो एक और देखते हैं, फटाफट देख लिया जाए एक और धमाकेदार वाली सीरीज। तो आइए देखते हैं इस सीरीज को भी ब्रेक करते हैं और इस सीरीज की बात करें तो इसमें भी टाइमर लगा हुआ है, तो देखा जाए क्या है। सबसे पहले जब सीरीज समझ में ना आए तो आपस में डिफरेंस लेना ही इजी होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग डिफरेंस ले लेंगे, इतना टाइम सफिशिएंट है, अगर ब्रेक हो जाती है तो ठीक है। तो इसमें देखें ये 4 है और ये आपका 6 है और ये आपका देखिए 8 है और ये आपका 10 है। तो एक तरीके से ये सही चल रहा है, 4 2 6, 6 2 8, 8 2 10 और ये 12 होना चाहिए। तो इसका मतलब ये आपका रॉन्ग हो गया, 42 होना चाहिए और 42 के बाद ये आपका 14 होना चाहिए। देखें 42 और 14 अगर हम ऐड करते हैं तो 56 आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो सही हो गया, कितना इजी हो गया। इसके स्थान पर क्या होना चाहिए, 42 होगा, ठीक है। और इसको भी अगर देखा जाए तो 1 का स्क्वायर प्लस 1, 2 का स्क्वायर प्लस 2, ऐसे भी चल रहा है, लिखा जा रहा है, ठीक है, 3 ऐसे भी चल रहा है, सीधे सीधे डिफरेंस चल रहा है, 2 2 का डिफरेंस में 4 6 8 10 और ये इवन नंबर का डिफरेंस चल रहा है। तो 40 होगा इसका रॉन्ग, करेक्ट क्या होना चाहिए, ठीक है, 42। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट। अब इसको भी ट्राई करा जाए तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट number series है और इसको भी ट्राई किया जाए। देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए 2 से 2 हो गया तो ये 1 टाइम हुआ, फिर 1.5, फिर ये 2 हुआ, फिर ये 2.5। अब इसको भी हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं कि क्या चल रही है। तो सबसे पहले देखा जाए इंटू वन, वन पॉइंट फाइव, फिर ये 2, तो 0.5 इसमें ऐड होता जा रहा है। आगे क्या होना चाहिए, 2.5 और 2.5 यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्या होता है, तो ये 15 होना चाहिए, यानी कि 15 होना चाहिए, ठीक है। तो मल्टीप्लाई जो चल रहा है 1, 1.5, 2, 2.5 और ऐसे ही यहाँ पे देखा जाए तो 15 होना चाहिए, उसके बाद 3 का मल्टीप्लाई तो 45 ये सही हो गया, ठीक है। तो आंसर आपका क्या होगा, रॉन्ग होगा 16, इसके प्लेस पे क्या होना चाहिए, 15 होना चाहिए।
ठीक है, चलिए करेक्ट अगर देखा जाए 16 है रॉन्ग नंबर। एक और देखते हैं, फटाफट देख लिया जाए। अब इस सीरीज को भी ब्रेक करते हैं तो आप बताएं इसका आंसर क्या होना चाहिए। देखिए 9 से 5, 6, 10.5, 2, 5 यानी 25, 60, 183। तो मैंने आपको बताया ही था कि जब कोई सीरीज जस्ट हाफ से कुछ ज़्यादा या कम होती है तो इसका मतलब है मिक्स सीरीज। तो मिक्स सीरीज में पहले हिट करेंगे, ठीक है। तो मिक्स सीरीज के अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे देखा जाए तो आप यहाँ पर देखिए जस्ट हाफ से कुछ वैल्यू ज़्यादा है, तो 0.5 होता है 4.5, आपने ऐड किया तो हो गया ये 5 हो गया। अब इस 5 का मल्टीप्लाई 1 प्लस 1 करते हैं तो ये 6 आ गया, सही है। 6 का मल्टीप्लाई 1.5 प्लस 1.5 ऐड करेंगे, 9 हुआ 10, 10.5 ये भी सही हो गया। अब 10.5 का मल्टीप्लाई 2 करेंगे और प्लस 2 ऐड करेंगे, ये आपका 21, 22, 23 यानी कि 23 होना चाहिए, और ये आपका हो गया रॉन्ग। इसके प्लेस पे क्या होगा 23, ठीक है। अब देखेंगे 23 हो गया तो 23 का मल्टीप्लाई किससे होगा 2.5 और साथ में 2.5 ऐड हुआ होगा, तो देख सकते हैं ये बिल्कुल सही है, तो आंसर आपका यही आ जाएगा, तो 25 होगा इसका रॉन्ग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। आई होप आपको उन्हें अच्छी तरह समझ लिया है। अब इस सीरीज को भी ब्रेक करते हैं, तो इस सीरीज को भी ब्रेक किया जाए। देखिए 3 से 12 हुआ 58, 216, 545, 5, 12, 8 8 और 12 8 7। तो मैंने इस टाइप की सीरीज भी आपको प्रैक्टिस कराई थी। इस टाइप की सीरीज जब कोई लास्ट में वैल्यू आपस में सेम इक्वल होती है या नियरेस्ट होती है तो ज़्यादातर लोग हिट वहीं करते हैं कि रॉन्ग नंबर या तो 1288 होगा या 1287 होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ऐसा होगा। तो आप यहाँ पर देखें कैसे यहाँ पे चल रहा है, 3 6 माइनस 6 यानी 3 इंटू सिक्स माइनस सिक्स करेंगे तो आपका 12 हो गया। 12 इंटू फाइव किया माइनस फाइव किया तो आपका ये 55 हो गया। 55 इंटू फोर करेंगे माइनस फोर करेंगे तो आपका ये देखिए रॉन्ग आया 55, ठीक है। इसके प्लेस पर क्या होना चाहिए, होना चाहिए 55 होना चाहिए, 58 रॉन्ग। तो आप देखेंगे ये आएगा twenty, two twenty minus two, two one six. तो आप देखिए ये बिल्कुल सही आ रहा है, तो ये 4 से मल्टीप्लाई हो रहा होगा माइनस फोर, फिर ये 3 माइनस थ्री, फिर ये 2 माइनस टू, ऐसे ही 1 माइनस वन चल रहा है। तो आंसर आपका क्या होगा, 58 होगा रॉन्ग नंबर, प्लेस पर क्या आना चाहिए 55 होगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि ये number series क्या है, इसका रॉन्ग होगा 58, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ गया कि इस टाइप की सीरीज को कैसे ब्रेक किया जा रहा है और रॉन्ग नंबर की सीरीज ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कलेक्शन करेंगे और उसको नोट करते जाइए, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादातर पैटर्न होता है, जो लेटेस्ट पैटर्न होता है वही एग्जाम में फॉलो हो जाता है। सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, डिजिट बदल जाती है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, लेकिन इतना ही रखते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Okay, all the best, thank you, practice करते रहिए, बाय बाय, टेक केयर।